राजस्तान में गुरुबार को 49 नए पॉस्टिव केस सामने आए हैं इन में सबसे ज़्यादा जोदपूर में 20 पॉस्टिव केस मिले हैं वही जैपूर में 12 और नागोर में 10 और कोटा में 4 हनुमानगड में 2 और अजमेर में 1 संक्रमित मिला है इसे मिलाकर राज्य में संक्रमितों का आखड़ा 1937 पर पहुच गया है वही राज्य में संक्रमितों का आखड़ा 749 तक पहुच गया है वही जोदपूर में अब यह 354 संक्रमित मिल चुके है जोदपूर में MDM होस्पिटल की मेडिकल टीम संक्रमन से लड़ने के दोरान अपने जजबे को बनाए रखने के लिए हम हिंदुस्तानी गाना भजाती है दरसल मेडिकल स्टाफ ने इस टाइटल सोंग को अपने काम की शुरुआत का हिस्सा बना लिया है टीम वार्ड में जाने से पहले भारत माता की जै और करोना को हराएंगे के नारे लगाती है फिर हम हिंदुस्तानी गाने पर डांस कर संक्रमितों की देखवाल शुरू करती है नर्सिंग स्टाफ के सुप्रवाइजर नटवर भारगव ने बताया कि इस विमारी से हर व्यक्ति घबराया हुआ है ऐसे में यह गाना उन्हें प्रेरिट करता है सभी देशवासी अपनी करोना के खिलाफ नई कहानी लिख रही है हर हफते स्टाफ बदलता है लेकिन दिन के शुरुवात इसी गाने से होती है आपको बता दे कि जहपुर में गुरुवार को बारा नए रोगी मिले है SMS और हस्पताल में ही अब तक स्टाफ के बारा लोग संक्रमित हो चुके है इन में आठ तो डोक्टर ही है सबसे डुरानी वाली बात यह है कि मेडिकल आईसी उ में भरती युवक की साथ दिन बाद रिपोर्ट पोजिटीव आई है और यह युवक करीब पिछले एक महिने से अस्पताल में भरती है स्टाफ अब तक उसका बिना सुरक्षा उपकरनों के ही इलाज कर रहा था इसी के साथ कोटा में कुल मरीजों की संख्या 118 पहुँच गई है जोदपूर में गुरुवार को फिर 20 करोना पोजिटिव केस सामने आये बुदवार को 11 नाई रोगी मिले जो पिछले 9 दिनों में सबसे कम थे मंगलभार को भी 12 रोगी ही सामने आये थे जबकि इससे पहले 8 दिरों में 216 पोजिटिव केस मिल चुके थे जोदपूर में कुल संक्रमितों का आकड़ा 354 तक पहुँच गया है देखे एक रिपोर्ट आसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडेवाल J.B.D. Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Rajgharana And the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgharana and Jyoti Garden A J.B.D. Banquets Enterprise